हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग सचिवालय सहायक के practice set तीन को इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से किस नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है? तो याद रखेंगे नाइजर नदी को तेल नदी के नाम से जाना जाता है। तो ऐसा नाइजर नदी को तेल नदी के नाम से क्यों जाना जाता? क्योंकि इसमें पाम तेल का परिचालन ज़्यादा होता है और यह नाइजर नदी नाइजीरिया में स्थित है। तो इन दोनों को आप लोग याद रखेंगे कि नाइजर नदी अर्थात तेल नदी नाइजीरिया में स्थित है और किस कारण से इसे तेल नदी कहा जाता? तो पाम नदी के सॉरी पाम तेल का अधिक परिचालन के कारण। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन ब्लॉक पर्वत नहीं है? तो कौन सा? तो इसका सही उत्तर है एटलस। एटलस जो है ब्लॉक पर्वत नहीं बल्कि कौन सा पर्वत है? तो यह मोड़दार पर्वत है। ठीक है, और ये तीनों बाकी जो है, ये तीनों जो है ब्लॉक पर्वत हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा मिलान असत्य है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अर्थात किजिल कुम जो है सऊदी अरब में नहीं है। बाकी ये तीनों जो हैं वे सही हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पर्वत रूस में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, अर्थात काकेशस। काकेशस जो है वह रूस में स्थित है। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश के साथ भारत की सीमा सबसे अधिक लगी हुई है? तो किस देश के साथ? तो हम सभी जानते हैं बांग्लादेश के साथ। भारत की सीमा सबसे अधिक बांग्लादेश से लगा हुआ है, जो कि चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर है। बांग्लादेश के साथ भारत के पांच राज्यों की सीमा स्पर्श करती है। तो वे पांच राज्य के नाम बताएं कौन-कौन से हैं? पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और आखिरी असम। तो ये पांच राज्य ऐसे हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। अब अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है नागार्जुन सागर श्रीशैलम।
अब आपको बतलाना है कि ये नागार्जुन सागर श्रीशैलम किस राज्य में स्थित है। बाकी मैं इन तीनों का नाम बता देता हूँ। नामदफा यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, जिम कॉर्बेट यह उत्तराखंड में और काजीरंगा असम में स्थित है। तो आप लोगों को हमें बतलाना है कमेंट करके कि नागार्जुन सागर श्रीशैलम किस राज्य में स्थित है। अब अगला प्रश्न है, निम्न से कौन द्रविडियन महाकल्प की चट्टानें नहीं है? तो कौन सी? तो इसका सही उत्तर है धारवाड़। ये बाकी तीनों जो हैं, ये सभी जो हैं द्रविडियन महाकल्प की चट्टानें हैं, जबकि धारवाड़ जो है यह आर्कियन क्रम की चट्टानें हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत में जिन क्षेत्रों में शुष्क भूमि कृषि की जाती है उनमें वार्षिक वर्षा कितने से कम होती है? तो कितने से कम होती है? तो इसका उत्तर है पचहत्तर सेंटीमीटर से कम होती है। अब अगला प्रश्न है, जनगणना 2021 के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या है? तो इसका सही उत्तर है पूर्वी चंपारण में। अगला प्रश्न है, जनगणना 2021 के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जाति अर्थात एससी प्रतिशत है? तो किस राज्य में? तो इसका सही उत्तर है पंजाब में। अब अगला प्रश्न है, बिहार को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो कितने? तो इसका उत्तर है तीन कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। अब अगला प्रश्न है, यूरोप की मुख्य नदी कौन सी है? तो याद रखेंगे यूरोप की मुख्य नदी डैन्यूब है। कौन सी नदी है? डैन्यूब, जो कि यूरोप की मुख्य नदी है। अब अगला प्रश्न है, कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस शहर में स्थित है? तो इसका उत्तर है बंगलुरु में। कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बंगलुरु में अवस्थित है। अब अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ चौरासी में। इसका मुख्यालय ढाका में है। भारत में पहले जूट मिल की स्थापना 1855 में कलकत्ता के पास हुगली नदी पर रिसरा में हुई थी। भारत कच्चे जूट और जूट के सामानों का सबसे बड़ा उत्पादक है और बांग्लादेश के बाद निर्यातक के रूप में दूसरे स्थान पर है। अब अगला प्रश्न है, प्राचीनतम चावल के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? तो इसका सही उत्तर है कोल्डी हवा से। प्राचीनतम चावल के साक्ष्य कोलडिहवा से मिलते हैं। कोलडिहवा इलाहाबाद के दक्षिण के बेला नदी के तट पर स्थित है। यहाँ से क्रमशः नवपाषाणिक, ताम्रपाषाणिक तथा लौहयुगीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं। अगला प्रश्न है, निम्न से कौन हड़प्पा कालीन नहीं, सॉरी, हड़प्पा कालीन नगर है? तो इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी, ये सभी जो है हड़प्पा कालीन नगर है, अर्थात मोहनजोदड़ो, गनेडीवाल और धौलावीरा, ये तीनों जो हैं, ये तीनों शहर हड़प्पा कालीन नगर हैं। अब अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अर्थात कुतुबुद्दीन ऐबक। अब अगला प्रश्न है, कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? तो इसका सही उत्तर है 434 सदस्यों ने। अब आपको हमें कमेंट करके बतलाना है कि दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी और यह कहाँ हुआ था। अब अगला प्रश्न है, चटगांव शस्त्रागार छापामारी की योजना निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाई गई थी? तो इसका सही उत्तर है सूर्य सेन के द्वारा। चटगांव शस्त्रागार कांड को मास्टर दा का नाम से प्रसिद्ध सूर्यसेन ने आयोजित किया था। सूर्यसेन ने बंगाल में इंडियन रिपब्लिक आर्मी की स्थापना की थी। वहीं 18 अप्रैल 1930 को सूर्यसेन ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी। सूर्यसेन के नेतृत्व में आईआरए के सदस्यों ने चटगांव शस्त्रागार पर आक्रमण कर हथियारों पर कब्जा कर लिया था। अब अगला प्रश्न है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर है श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। किसने किया था? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। अब अगला प्रश्न है, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट के, सॉरी, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? तो इसका सही उत्तर है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। किसकी? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। वर्ष 1909 में लाए गए भारत परिषद अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का सबसे बड़ा दोष सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के तहत मुसलमानों के लिए पृथक अर्थात अलग निर्वाचन मंडल की व्यवस्था करना था।
अब अगला प्रश्न है, इंडियन ओपिनियन नामक अखबार किस भाषा में प्रकाशित होता था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अर्थात गुजराती भाषा, हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा, अर्थात उपयुक्त सभी भाषा में इंडियन ओपिनियन नामक अखबार प्रकाशित होता था। यह पुस्तक सॉरी यह अखबार जो है महात्मा गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में निकाला था, जो कि गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। अगला प्रश्न है, 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया? तो इसका सही उत्तर है स्वामी सहजानंद को। किसे चुना गया? स्वामी सहजानंद को। अब अगला प्रश्न है, एक सॉरी असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही उत्तर है 1 अगस्त 1920 को। असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1 अगस्त 1920 को हुआ था, लेकिन 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चौरी चौरा की घटना हुई थी और गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में असहयोग आंदोलन को स्थगित करने की घोषणा कर दिया। अब अगला प्रश्न है, समावेशी समृद्धि के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अर्थात उपरोक्त सभी। तो आइए जानते हैं क्या क्या। तो लिखा है अधो संरचना सॉरी अधो संरचनात्मक सुविधाओं का विकास, कृषि का पुनरुद्धार और शिक्षा एवं स्वास्थ्य जैसी सामाजिक सेवाओं की अधिकाधिक उपलब्धता। तो ये सभी समावेशी समृद्धि के लिए आवश्यक हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजकोषीय संकेतक नहीं है? तो इसका सही उत्तर है चालू खाते का घाटा राजकोषीय संकेतक नहीं है। अगला प्रश्न है, भारत में गरीब सॉरी गरीबी रेखा का मापन किस आधार पर किया जाता है, है? तो इसका सही उत्तर है घरेलू उपभोग के आधार पर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग के फिर से निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है? तो इसका सही उत्तर है अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग का गठन का प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है, इस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर है अड़तीस। हम लोग जानते हैं कि द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। तो इससे आप लोग इन दोनों को ऐड जब कर देंगे तो आपको थर्टी एट प्राप्त हो जाएगा। अब अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है अर्थात सही है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अर्थात उपरोक्त सभी कथन सत्य है। अर्थात यह केंद्र सरकार का बैंकर है, यह मौद्रिक नीति बनाता है और लागू करता है। केंद्र सरकार की ओर से ऋण जारी करता है एवं उनका प्रवर्धन करता है। अब अगला प्रश्न है, समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है सोनार का। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, संतरा में फॉर्मिक अम्ल नहीं पाया जाता है। अब आप लोगों को बतलाना है कि संतरा में कौन सा अम्ल पाया जाता है। अब अगला प्रश्न है, मृग मरीचिका का कारण क्या है? तो इसका कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना प्रकाश संश्लेषण में नहीं होती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अर्थात कार्बन का कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकरण। अब अगला प्रश्न है, पॉलीकॉट किसका मिश्रण है? तो यह जो है वह पॉलिस्टर और कपास का मिश्रण है। पॉलीकॉट जो है वह पॉलिस्टर और कपास का मिश्रण है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ईंधनों में सर्वाधिक ऊष्मीय मान किसका होता है? तो इसका सही उत्तर है एलपीजी का। किसका? एलपीजी का। अब अगला प्रश्न है, परमाणु नाभिक के अवयव हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अर्थात प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रश्न में पूछा गया है कि परमाणु के नाभिक के अवयव कौन-कौन से हैं? तो हम लोग जानते हैं कि प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन ये दोनों जो है परमाणु नाभिक के अवयव हैं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है हाइड्रोजन।
अगला प्रश्न है, गोताखोरों द्वारा गहरे समुद्र में सांस लेने के लिए ऑक्सीजन के साथ किस गैस को मिश्रित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है हीलियम को। किसको? हीलियम को। अगला प्रश्न है, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयोग किया जाता है? तो कौन सा बहुलक? तो इसका उत्तर है पॉलीएमाइड का, अर्थात ऑप्शन ए सही है। अब अगला प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है यकृत। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है। अगला प्रश्न है, अमीनो अम्ल का बहुलक होता है। तो इसका सही उत्तर है प्रोटीन। अमीनो अम्ल का बहुलक प्रोटीन होता है। अगला प्रश्न है, भोजन का सर्वाधिक अवशोषण कहाँ होता है? तो इसका सही उत्तर है इलियम में। किसमें? ऑप्शन डी, अर्थात इलियम में। भोजन का सबसे ज़्यादा अवशोषण इलियम में होता। छोटी आंत को क्षुद्र आंत भी कहा जाता है। इसकी लंबाई सात दशमलव पाँच मीटर अर्थात लगभग 22 फीट होती है। इलियम इसका एक भाग है जहां भोजन का पूर्ण पाचन के बाद अवशोषण इसकी दीवार में बनी रसांकुरों द्वारा होता है। अगला प्रश्न है, पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किसमें किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, अर्थात उपरोक्त सभी में। तो आइए जानते हैं किस किस में। तो समुद्र की गहराई का मापन करने के लिए या फिर पता लगाने के लिए, घड़ियों के पुर्जों को साफ करने के लिए और संकेत भेजने के लिए पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, मस्तिष्क का कौन सा भाग सोचने का कार्य करता है? तो इसका सही उत्तर है अग्र मस्तिष्क। अगला प्रश्न है, लार किसके पाचन में मदद करता है? तो इसका सही उत्तर है स्टार्च के पाचन में मदद करता है। अब अगला प्रश्न है, इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद होती है? तो इसका सही उत्तर है इंसुलिन में जस्ता धातु मौजूद होती है। अगला प्रश्न है, परखनली शिशु के मामले में क्या होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अर्थात निषेचन माता के शरीर के बाहर होता है।
अब अगला प्रश्न है, थैलेसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है। क्या प्रभावित होता? तो थैलेसीमिया से रक्त प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अर्थात 9 सितंबर 1972 को। 9 सितंबर 1972 को वन्यजीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा संसाधन नहीं है? तो इसका सही उत्तर है तापीय ऊर्जा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है अर्थात गलत है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अर्थात राजविधि के तहत प्राप्त मृत्युदंड की सजा को राज्यपाल माफ कर सकता है। यह बिल्कुल गलत है, बल्कि राज्यपाल माफ नहीं कर सकता, यह केवल राष्ट्रपति के पास अधिकार है। अब अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग अधिनियम जिसे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा निरस्त कर दिया गया, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लाया गया था? तो इसका सही उत्तर है निन्यानवेवां संविधान संशोधन के द्वारा लाया गया था। अब अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, कैसे हटाया जा सकता अर्थात किसके द्वारा हटाया जा सकता? तो इसका सही उत्तर है संसद के द्वारा हटाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागालैंड राज्य का विशेष प्रावधान किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अर्थात 371 ए के अंतर्गत नागालैंड राज्य का विशेष प्रावधान किया गया है। अब अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता? तो याद रखेंगे राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। अगला प्रश्न है, सूचना अधिकार अधिनियम कब से लागू हुआ है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अर्थात 12 अक्टूबर 2005 से। अगला प्रश्न है, देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र अर्थात दूसरे जगह भेजने का अधिकार किसके पास है? तो इसका सही उत्तर है सर्वोच्च न्यायालय के पास, अर्थात सुप्रीम कोर्ट के पास यह अधिकार है कि देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र अर्थात दूसरे जगह भेजने का अधिकार है।
अब अगला प्रश्न है, नीति आयोग के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, अर्थात इसमें एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है, जो कि बिल्कुल गलत है, जबकि नीति आयोग का अध्यक्ष खुद प्रधानमंत्री होता है। और हम सभी लोग जानते हैं कि अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन? तो नरेंद्र मोदी, और यही वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्न संविधान संशोधन में से किसके द्वारा पहली बार संविधान में दल बदल अधिनियम, सॉरी, दल बदल विरोधी प्रावधान किया गया? तो इसका सही उत्तर है बावन में संशोधन के द्वारा। किस संशोधन के द्वारा? बावन में संशोधन के द्वारा। संविधान के बावनवें संशोधन 1985 के माध्यम से निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर रोक लगाई गई है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चुनाव में मतदाता उपरोक्त में से कोई नहीं अर्थात नोटा विकल्प का प्रयोग कर सकता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, अर्थात लोकसभा के चुनाव में और विधानसभा के चुनाव में। अब अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण अर्थात IAEA का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय वियना में है, जिसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस को की गई थी। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है 2023 को। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष 29 अगस्त को मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो इसका सही उत्तर है दक्षिण कोरिया। हाल ही में नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश दक्षिण कोरिया है।
अब अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस राज्य को तंबाकू की खपत को नियंत्रित करने के प्रयासों को देखते हुए विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया है? तो इसका सही उत्तर है झारखंड को। अगला प्रश्न है, देशबंधु नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है चित्तरंजन दास को। देशबंधु नाम से चित्तरंजन दास को जाना जाता है। इन्होंने स्वराज पार्टी का गठन मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर किया था, जबकि सी एफ एंड्रयूज को दीनबंधु नाम से जाना जाता है। तो आप लोग याद रखेंगे चित्तरंजन दास को देशबंधु और सी एफ एंड्रयूज को दीनबंधु। तो आप इन दोनों नाम में कोई कंफ्यूजन नहीं करेंगे। अब अगला प्रश्न है, बी सी आर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर है चिकित्सा के क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, the God of small things किसने लिखा है? तो इसका सही उत्तर है अरुंधति राय ने। किसने? अरुंधति राय ने। अगला प्रश्न है, किस लेखिका को अनुवादित हिंदी उपन्यास रेत समाधि के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इसका सही उत्तर है गीतांजलि श्री को। हिंदी लेखिका गीतांजलि श्री को उपन्यास रेत समाधि के अंग्रेजी अनुवाद टॉम ऑफ सैंड को 2022 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है। रेत समाधि का अंग्रेजी अनुवाद डेजी रॉकवेल ने किया है। अब तक के इतिहास में हिंदी का यह पहला उपन्यास है जिसे यह सम्मान मिला है। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।